Hello students, today in this video we are going to learn formation of words part 2. आज के इस वीडियो में हम आपको सिखाने जा रहे हैं Formation of words का पार्ट टू में नाउन को adjective और adjective को नाउन पार्ट्स ऑफ स्पीच में कैसे बदला जाता है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके ग्रामर और Unseen passage में निश्चित तौर से आते हैं और ये बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो हैं। आप इनको बहुत अच्छे से पूरा पूरा देखें। इसका फर्स्ट पार्ट हम इससे पहले जारी कर चुके हैं। इस वीडियो के Description में आपको part 1 के वीडियो की लिंक मिल जाएगी, उसको आप देखें। उसके बाद पार्ट टू को स्टार्ट करने तो आप अच्छे से Formation of words या word formation को अच्छे से सीख पाएंगे। What is word formation? Word formation क्या होता है? शब्द निर्माण जिसको हिंदी में कहते हैं हम। हर इंग्लिश के वर्ड का एक बेस फॉर्म होता है। वर्ड के बेस रूप से नए वर्ड का निर्माण करना ही word formation कहलाता है। जब हम किसी एक बेस वर्ड्स में कुछ ऐड कर दें, चाहे वो प्रीफिक्स के द्वारा, सफिक्स के द्वारा, कंपाउंडिंग के द्वारा, ये word formation कई प्रकार से किया जा सकता है। इससे पहले हम part 1 की वीडियो में बता चुके हैं कि प्रीफिक्स के द्वारा word formation किया जाता है, यानी कि हम किसी बेस फॉर्म के पहले कुछ लेटर उसमें ऐड कर दें। सफिक्स के द्वारा यानी किसी बेस फॉर्म जो स्पेलिंग है उसके बाद में कुछ लेटर ऐड कर दें हम, सफिक्स के द्वारा word formation होता है, कंपाउंडिंग द्वारा होता है, मर्जिंग द्वारा होता है, कटिंग और क्लिपिंग द्वारा होता है। ये सब भी हम part 1 के वीडियो में आपको बता चुके हैं। तो word formation हमको सीखना है, नए नए शब्दों का निर्माण हम कैसे सीख सकते हैं। Sometimes a base that has undergone a word formation may become the base for the formation of a third word and a fourth word. कभी-कभी एक ऐसा भी होता है कि कोई बेस वर्ड है जो मूल शब्द है, उसमें जब हम उससे word formation करते हैं तो उस word formation करने से हमको कोई तीसरा या चौथा शब्द मिल जाता है, तीसरे या चौथे शब्द की word formation हो जाती है। जैसे आप देख सकते हैं एग्जाम्पल के तौर पर फ्रेंड है, तो फ्रेंड एक बेस वर्ड यदि हो गया तो फ्रेंड से हमको फ्रेंडली भी बना और फ्रेंडली के बाद अनफ्रेंडली भी बन सकता है, अनफ्रेंडलीनेस। तो चार प्रकार के वर्ड हमको इस फ्रेंड के बेस फॉर्म से मिलकर के बने। The same word may be one part of speech in one place and another in another. There may not be any change of spelling. ये महत्वपूर्ण चीज है, आप इसको समझें। कोई भी इंग्लिश का वर्ड है, वो इंग्लिश का वर्ड यदि एक पार्ट ऑफ स्पीच मान के चलें कि नाउन का काम कर रहा है, तो एक जगह वो नाउन का काम कर रहा है किसी सेंटेंस में, तो वो दूसरे सेंटेंस में वही वर्ड किसी दूसरे पार्ट ऑफ स्पीच का काम भी कर सकता है, यानी कि adjective का काम कर सकता है।
ठीक है, परंतु स्पेलिंग में कोई चेंज नहीं होता। ऐसी कई सिचुएशन आपको देखने को मिलेंगी। इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं, स्क्रीन पर आप देखें, there are numerous words in English which can be assigned to different parts of speech. कई प्रकार के ऐसे शब्द होते हैं अंग्रेजी में जो कि भिन्न भिन्न पार्ट्स ऑफ स्पीच के साथ में लगे होते हैं। Look at the use of the word milk in the following sentences. अब हम इन सेंटेंसेस में मिल्क जो शब्द है उसको देखते हैं। मिल्क यानी आपको पता है दूध होता है, पर मिल्क वर्ब के रूप में भी काम करता है और मिल्क एडजेक्टिव के रूप में भी काम करेगा, मिल्क एडवर्ब के रूप में भी काम करेगा। स्पेलिंग में कोई चेंज नहीं है इसके में, पर आप देख सकते हैं यहाँ फर्स्ट सेंटेंस आप देखें, milk is a good for health. ये सेंटेंस देखें, मिल्क स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। तो यहाँ पर मिल्क जो वर्ड है वो नाउन के रूप में काम कर रहा है, एक सब्जेक्ट के रूप में यहाँ लगा हुआ है, तो मिल्क स्पेलिंग सेम है, नाउन का काम कर रहा है। अगला सेंटेंस देखें, the servant maid milks our cow. हमारी नौकरानी हमारी गाय का दूध दे-, दोहती है। दूध दोहना, इसके लिए मिल्क वर्ब का उपयोग कर सकते हैं, इस शब्द को ले सकते हैं। तो नौकरानी हमारी गाय का दूध दोहती है, तो यहाँ पर मिल्क गाय के लिए काम कर रहा है, वर्ब के रूप में काम कर रहा है। यहाँ पर एस लगा है क्योंकि सर्वेंट मेड सिंगुलर सब्जेक्ट है। यहाँ अगला देखें, I gave the baby a milk chocolate. मैंने बेबी को एक मिल्क चॉकलेट दिया। तो यहाँ पर मिल्क शब्द जो है वो क्या काम कर रहा है, एडजेक्टिव का काम कर रहा है। अगला सेंटेंस देखें, he wore a milk white turban. उसने बिल्कुल दूधिया सफेद फेंटा साफा टर्बन पहना हुआ था। तो यहाँ पर मिल्क एडवर्ब का काम कर रहा है जो कि वाइट एडजेक्टिव है और मिल्क एडवर्ब का काम कर रहा है। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर इस सेंटेंस में किस प्रकार से एक शब्द मिल्क नाउन का भी काम कर रहा है, वर्ब का भी कर रहा है, एडजेक्टिव का भी कर रहा है, एडवर्ब का भी कर रहा है। तो ये सिचुएशन भी हमको समझनी चाहिए। इंग्लिश में कई बार ऐसा होता है सेम वर्ड कई पार्ट्स ऑफ स्पीच में अलग-अलग तरीके से बिना स्पेलिंग बदले काम कर सकता है। पर हमको सीखना है कन्वर्जन, जिसको कि रूपांतरण कहते हैं। We see the same word assign to converted to different parts of speech. हम कई बार एक ही शब्द को बदल देते हैं, कन्वर्ट कर देते हैं अलग-अलग पार्ट ऑफ स्पीच में, और यही the kind of word formation is called conversion. और इसी word formation को जो कन्वर्जन की रूपांतरण की प्रक्रिया है, नाउन को एडजेक्टिव, एडजेक्टिव को नाउन में बदल देना, नाउन को वर्ब, वर्ब को नाउन बना देना, ये जो कन्वर्जन की प्रोसेस है ये word formation कहलाता है कन्वर्जन। अब हम इस वीडियो में आपको थोड़ा सा part two के लिहाज से वीडियो छोटा हो, ज़्यादा बड़ा नहीं हो, इसके लिए हमने केवल इसको adjective और नाउन और नाउन से adjective का कन्वर्जन ही लिया है। इससे आगे के वीडियो में Part-3 में हम और आगे नाउन से वर्ब का कन्वर्जन लेंगे। तो यहाँ उदाहरण से आप समझें, ये क्लियर हो जाएगा आपको कि adjective से नाउन कन्वर्जन कैसे होता है। जैसे ये सेंटेंस आप देखें, they are playing the final match today. अब यहाँ आप देख सकते हैं फाइनल जो रेड वर्ड किया हुआ है फाइनल, यहाँ पर ये adjective के रूप में काम कर रहा है। They are playing the final match today, ठीक है ना, मैच को क्वालिफाई कर रहा है तो फाइनल यहाँ adjective है, परंतु यही फाइनल यहाँ पर देखिए नाउन का काम कर रहा है। There are, they are playing the finals today, वे आज फाइनल्स खेलने जा रहे हैं, ठीक है। इस सेंटेंस में देखें, the Hindu is a daily newspaper. The Hindu एक अखबार का नाम है जो डेली न्यूज़पेपर है, तो यहाँ पर डेली जो वर्ड है वो adjective का काम कर रहा है। पर यहाँ देखिए the Hindu is a daily, तो यहाँ भी द हिंदू पेपर का ही नाम है, पर इसको हमने यहाँ लिखा हुआ है इस तरीके से, तो डेली यहाँ पर एक नाउन का काम कर रहा है। यहाँ देखिए he loves to read comic books, उसे कॉमिक्स बुक्स पढ़ना पसंद है, तो कॉमिक यहाँ पर adjective का काम कर रहा है। He loves to read comics, यहाँ पर कॉमिक्स नाउन का काम कर रहा है। तो यहाँ पर किस प्रकार से adjective को नाउन में कन्वर्जन किया गया है इन सेंटेंसेस में। और यहाँ देखें नाउन टू adjective कन्वर्जन, यानी नाउन को किस प्रकार से adjective के रूप में यूज कर सकते हैं। The hut is made of mud, तो झोपड़ी मिट्टी की बनी हुई है, तो यहाँ पर मड नाउन है। He lives in a mud house, वह मिट्टी के घर में रहता है, तो यहाँ पर मड adjective का काम कर रहा है। The children are going to school, ठीक है, यहाँ पर ना स्कूल नाउन का काम कर रहा है। They are school children, वे स्कूली बच्चे हैं, तो ये स्कूल यहाँ पर adjective का काम कर रहा है। The chair is made of steel, कुर्सी स्टील की बनी हुई है, यहाँ पर स्टील नाउन का काम कर रहा है। This is a steel chair, और ये स्टील की चेयर है, यहाँ पर स्टील adjective का काम कर रहा है। पर there are many ways of forming words of different parts of speech. जब हम नाउन से adjective, adjective से नाउन इस तरीके से word formation करते हैं, कन्वर्जन करते हैं, तो कई प्रकार के तरीके होते हैं, उन तरीकों को हमको सीखना है। यहाँ पर formation of वर्ब वर्ड्स की जब बात करेंगे तो वर्ब से नाउन में फॉर्मेशन हो सकता है, ये हम आगे के वीडियो में आपको बताएंगे। और वर्ब्स, अ, नाउन से वर्ब में, adjective से वर्ब में फॉर्मेशन होता है। ये दो हम आपको इस वीडियो में कवर कर रहे हैं, formation of nouns from adjectives और formation of adjectives from noun, यानी नाउन से adjective और adjective से नाउन का फॉर्मेशन, word formation इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सब।
और इसके अलावा formation of nouns from verbs और formation ऑफ एडवर्ब्स, वर्ब से नाउन को बनाना, एडवर्ब का फॉर्मेशन, ये हम आगे की वीडियो में सीखेंगे। तो चलिए पहले अब देखते हैं formation of nouns from adjective, यानी एडजेक्टिव से नाउन का word formation के नियम क्या-क्या होते हैं। तो कुछ नियम हम बता रहे हैं, कुछ वर्ड भी आपको बता रहे हैं। निश्चित तौर से मानिए इन वर्ड को आप लर्न कर लीजिए, यही वर्ड आपको कंपटीशन में और एग्जाम में क्वेश्चन के रूप में आते हैं, इन्हीं से क्वेश्चन आते हैं। इनको आप राइट डाउन करके दो चार बार लर्न कर लेंगे तो अच्छे से सीख जाएंगे। इसका फर्स्ट रूल है किस प्रकार एडजेक्टिव से नाउन फॉर्मेशन होता है। Some adjectives take T Y as suffix to form nouns. कुछ एडजेक्टिव में हम जब टी वाई जोड़ देते हैं आखिर में, टी सफिक्स मान होता है बाद में कुछ लेटर को जोड़ देना, बेस फॉर्म में बाद में कुछ जोड़ देते हैं तो सफिक्स कहलाता है, प्रीफिक्स में पहले जोड़ते हैं। तो यहाँ आप देखिए सफिक्स के रूप में जब टी वाई हम जोड़ते हैं तो ये, ये इस तरफ हम एडजेक्टिव को लेंगे, दूसरी तरफ हम नाउन को लेंगे। तो किस प्रकार से एडजेक्टिव नाउन में बदलेगा ये हमको सीखना है। तो यहाँ पर अब टी वाई की बात कर रहे हैं तो एबल है, एबल यानी योग्य, तो अब टी वाई लगा दिया तो एडजेक्टिव से नाउन में बदल जाएगा एबिलिटी। एक्टिव है, एक्टिव से एक्टिविटी, ब्रीफ यानी संक्षिप्त होता है, ब्रीफ से ब्रेविटी, सर्टेन, सर्टेन यानी निश्चित, तो सर्टेन से सर्टेनिटी। किस प्रकार टी वाई जोड़ने से एडजेक्टिव नाउन में बदल रहा है। और भी उदाहरण देखें, सिविल, सिविल से सिविलिटी, डबल, डबल का नाउन डुप्लीकेटी, डुप्लीकेट या डुप्लिसिटी, इस प्रकार से ये दो हो जाते हैं। डेंस यानी होता है घना, तो डेंसिटी टी वाई इसमें जोड़ा गया है। इक्वल समान होता है, इक्वलिटी समानता, फ्राइल, फ्रेल्टी, फ्राइल यानी होता है दुर्बल, दुर्बलता, फ्रेलिटी। गे, ये गे यानी खुश मिजाज होना, आनंदित होना, और ये जेटी यानी आनंद प्रमोद इसको बोलते हैं। जनरस, जनरसिटी, अम्बल, ह्यूमिलिटी, इस प्रकार से हम एडजेक्टिव को नाउन में टी वाई जोड़ करके करते हैं। और उदाहरण देखें, इमेंस, इमेंस यानी होता है बहुत सारा, विशाल, बड़ा, अत्यधिक, तो immensity, local, locality, liberal, liberality, mortal, mortality, notorious, notoriety, pious और पाइटी। पाइटी यानी शील होता है, जो विचारवान से उसमें गुण होता है पेटी का, पायस पवित्रता।
और इसके बाद पब्लिक तो पब्लिसिटी होता है। रिजिड और रिजिडिटी, रिजिडिटी यानी ये कठोरता के लिए आता है, तो कठोरता, तो ये एडजेक्टिव नाउन में देखें आप। और इसके अलावा सीवियर, सीवियर माने होता है तीव्र, कोई चीज़ का तीव्र होना, सीवियर, और सीवियरिटी यानी तीव्रता इसका हो जाता है। स्केर्स यानी होता है कोई चीज़ जब दुर्लभ होती है, तो स्कैरसिटी दुर्लभता, कोई चीज़ का बहुत कम होना स्थिति, सीवियर स्कैरसिटी। टिमिड यानी कायरता होता है, तो टिमिडिटी। वेन, वेनिटी, वेन यानी बेकार व्यर्थ की बातों को बोलते हैं वेन, और वेनिटी व्यर्थता इसके लिए हो जाएगा। इंटेंस, इंटेंस तीव्रता होता है। लॉयल वफादार, लॉयल्टी वफादारी। एसिड यानी अम्ल होता है, और एसिडिटी यानी अम्लीयता। चेस्ट और चेस्टिटी, तो ये आप देख सकते हैं किस प्रकार से एडजेक्टिव को नाउन में बदला है एक टी वाई को सफिक्स के रूप में जोड़ने से। अब हम इसका दूसरा रूल देखते हैं। Usually adjectives take ness, hood, ment, C E C Y T H U R as suffixes. सामान्यतः हम एडजेक्टिव में ये जब जोड़ देते हैं सफिक्स के रूप में, N E double S, ness ये जोड़ देते हैं, या मेंट जोड़ देते हैं, हुड जोड़ देते हैं, सी ई लगा देते हैं, सी वाई लगा दें, टी एच लगा दें, यू आर लगा दें, ये सफिक्स के रूप में जब हम जोड़ देते हैं तो नाउन बन जाता है, एडजेक्टिव से नाउन बन जाता है। तो ये आपको याद रखने पड़ेंगे किस प्रकार से इन, इनको चेंज होता है। तो यहाँ पर इन सफिक्स को जोड़ करके हम शब्द देखेंगे। एडिकेट का एडिकेसी, एडिकेट यानी पर्याप्त होता है, कोई चीज़ का पर्याप्त होना, इनफ होना। और बैंकरप्ट यानी दिवालिया होता है, बैंक्रप्सी इसका ये नाउन हो जाता है, बैंकरप्ट का बैंक्रप्सी यानी कोई दिवालिया हो जाता है, अपने को घोषित कर देता है कि अब मेरे पास कुछ भी नहीं है, कर्ज वगैरह मैं नहीं चुका सकता, तो इसको बैंकरप्ट कहते हैं, bankruptcy. Busy business, broad, breadth, breadth यानी चौड़ाई होती है, कोई चीज़ की नाप जब हम करते हैं तो चौड़ाई होती है, ब्रेड यानी ब्रॉड चौड़ा होता है, ब्रेथ चौड़ाई हो जाता है। चीप सस्ता, चीपनेस, कंपलसरी कंपल्सन, ये आपने देखा। इसके आगे देखें, डीप, डीप यानी गहरा होता है और डेप्थ गहराई। फाल्स, फाल्सहुड, हुड इसमें लगा दिया है। ग्रांड यानी बड़ा, विशाल जिसको बोलते हैं, और ग्रैंजर यानी शान, वैभव किसी चीज की, ग्रैंजर ये इसका नाउन हो जाता है। हॉट, हॉट एडजेक्टिव है, और हीट इसका नाउन हो जाता है, हॉट का हीट। ये ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट आप याद रखें। हाई, हाइट हो जाएगा। ब्रेव एडजेक्टिव है, ब्रेवरी बहादुरी नाउन हो जाएगा। जस्ट का जस्टिस, लॉन्ग यानी लंबा, तो इसकी लेंथ लंबाई नाउन हो जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हमने आपको सिलेक्टेड लिए हैं, इनको आप याद जरूर करें। मेरी, मेरीमेंट, मेरीमेंट यानी उत्सव, कोई आनंद का उत्सव होता है तो मेरीमेंट। मैग्निफिसेंट यानी कोई चीज़ का बड़ा होना, महिमा, महान होना, तो मैग्निफिसेंस हो जाता है इसका। वैभव, शान, महिमा मंडित करना किसी को, तो ये मैग्निफिसेंस होता है। ओबीडिएंट आज्ञाकारी आप जानते हैं, ओबीडियंस हो जाएगा इसका नाउन। वन और वननेस, वननेस यानी वन माने होता है एक, तो वननेस माने होती है इकाई, या इसको एकता भी बोल सकते हैं, अखंडता, एकता, वननेस इसका नाउन हो जाता है वन का। इसके बाद आता है राइवल, राइवल यानी प्रतिद्वंदी, प्रतिद्वंदी किसी चीज़ का कंपटीशन, तो राइवलरी, राइवरी इसका हो जाएगा, राइवलरी यानी विरोध होना। सॉलिटरी एकांत होता है और इसका सॉलिट्यूड नाउन हो जाएगा। स्प्लेंडेड का स्प्लेंडर हो जाएगा, स्प्लेंडर यानी भव्यता, वैभव। कुछ शब्द आप कंपनियों की, कारों के, बाइक के नाम भी इस तरीके से आप देख सकते हैं, तो उनको आप डिक्शनरी में देख लिया करें तो आपको पता लग जाएगा कि कंपनी ने इस मॉडल का नाम ऐसा क्यों रखा है। जैसे आप जानते हैं हीरो स्प्लेंडर बाइक होती है, तो स्प्लेंडर नाम क्यों रखा गया है, तो ये आप सोच करके डिक्शनरी से निकाल करके इनको आप समझ सकते हैं। तो स्प्लेंडर यानी होती है भव्यता, वैभव। वाइड, इसके बाद वाइड का विड्थ होता है, चौड़ाई जिसको बोलते हैं। जेलस, जेलस यानी बिल्कुल उत्साही व्यक्ति जो होता है, जेल, तो इसका ये हो जाएगा एडजेक्टिव से नाउन। आगे देखें, अब हम यहाँ देखेंगे, आपने अभी तक देखा कि एडजेक्टिव से नाउन को कैसे चेंज किया, उसका FORMATION कैसे हुआ, formation of nouns from adjective आपने सीखा। अब आप देखेंगे formation of adjectives from nouns, यानी कि चेंजिंग नाउन इनटू एडजेक्टिव। अब हम नाउन से एडजेक्टिव शब्द कैसे word formation होता है वो देखेंगे। चलिए, तो पहला रूल है, उसके पहले हम कुछ बातें जान लें। आप जानते हैं कि हिंदी जब हम पढ़ते हैं तो हिंदी में संज्ञा के अंत में ये शब्द जब हम जोड़ देते हैं एक या ई आदि जोड़ करके विशेषण बनाते हैं, एडजेक्टिव बनाते हैं, ठीक है ना। नाउन से एडजेक्टिव हिंदी में एक या ई जोड़ करके बनाते हैं। जैसे इतिहास है संज्ञा, तो ऐतिहासिक ये इसका विशेषण हो जाता है, जल है तो जलीय हो जाता है। ठीक इसी प्रकार से जब हम इंग्लिश में बात करें तो नाउन के अंत में इस प्रकार के सफिक्स जब लग जाते हैं, आप इनको ध्यान से पढ़ लें, माइंड में रखें। A L, A R, able, A, A T E, I B L E, ic, ical, ish, O U S, I O U S, I V E, full, E N, L Y, some, Y, ये इत्यादि ई टी सी को जोड़ करके हम एडजेक्टिव बनाते हैं। तो ये सफिक्स के रूप में हमको जोड़ना होता है जब हम नाउन से एडजेक्टिव बनाते हैं। तो पहले हम थोड़ा एक एक करके इसको लेंगे। अ, सबसे पहले देखते हैं some nouns take O U S after them to form adjective. कुछ नाउन ऐसे होते हैं जिनमें ओ यू एस हम लगा देते हैं सफिक्स के रूप में बाद में, तो वो एडजेक्टिव बन जाता है। जैसे आप एडवांटेज देखें, लाभ जिसको बोलते हैं एडवांटेज, लाभ, तो एडवांटेजियस इसका एडजेक्टिव हो जाएगा नाउन का। एडवेंचर साहसिक, एडवेंचरस, ठीक है ना, तो एडवेंचर का एडवेंचरस। कलमिटी यानी विपत्ति होती है तो उसका कलामिटस ये उसका हो जाएगा। कैपेसिटी यानी क्षमता होती है तो इसका कैपेसस यानी विशाल इसका एडजेक्टिव हो जाएगा। शिवेलरी शौर्य वीरता को बोलते हैं तो शिवेलरस इसका हो जाएगा एडजेक्टिव। कंटेम्प्ट यानी निंदा तिरस्कार करना, तो इसका कंटेम्प्चुअस तिरस्कारपूर्ण ये इसका नाउन हो जाएगा, नाउन से एडजेक्टिव हो जाएगा। और आगे देखें जॉय, जॉयस, जॉय यानी आनंद होता है। लाइसेंस, लाइसेंस आप जानते हैं स्वच्छंदता, यानी किसी काम को करने की जो स्वच्छंदता स्वतंत्रता दी जाती दी जाती है तो वो लाइसेंस माना जाता है। तो लाइसेंस यदि नाउन है तो लाइसेंसस इसका ये एडजेक्टिव हो जाता है, यानी कोई काम को मनमाना करना, बेलगाम तरीके से करना, मनमाने तरीके से करना, ठीक है ना। यहाँ देखें लस्टर यानी होती है चमक या आभा, किसी के चेहरे से चमक आती है ना आभा, तो इसको लस्टर कहते हैं, और लस्ट्रस इसका एडजेक्टिव हो जाएगा। लव, ये ध्यान रखें आप, लव प्रेम करना, और लव का एडजेक्टिव एमरस होता है और लवेबल दोनों होते हैं। एमरस यानी प्रेमपूर्ण, प्रेमातुर कोई बात फीलिंग आती है तो वो एमरस या लवेबल इसके एडजेक्टिव हो जाते हैं। फेबल यानी कोई कहानी जो कल्पना वाली होती है तो फेबुलस इसका एडजेक्टिव हो जाएगा। फिक्शन, फिक्शन यानी कल्पना, कल्पना से हम कोई उपन्यास होते हैं तो वो फिक्शन में आते हैं, कोई कहानी हम बना लेते हैं तो इसका हो जाएगा फिक्टिशस, तो काल्पनिक हो जाएगा फिक्टिशस। इसके बाद फ्यूरी, फ्यूरी यानी होता है क्रोध, तो फ्यूरी का फ्यूरियस हो जाएगा एडजेक्टिव, उग्र होना, क्रोधित होना। ग्रीफ यानी शोक होता है, दुख होता है, और ग्रीवस इसका हो जाएगा एडजेक्टिव गंभीर जिसको बोलते हैं। इसके बाद है ग्लोरी यानी महिमा, वैभव जिसको बोलते हैं, तो ग्लोरियस यानी महान इसका एडजेक्टिव हो जाएगा। आगे देखें मेरिट, मेरिट यानी कोई चीज़ में गुण होता है, योग्यता होती है तो उसको मेरिट बोलते हैं। और मेरिटोरियस यानी सराहनीय, प्रशंसा के योग्य, कोई बच्चा जब बहुत अच्छा काम करता है, टॉप हो जाता है परीक्षा में, तो उसको हम बोलते हैं he is a meritorious student, ये बहुत ही मेरिटोरियस प्रशंसा के योग्य विद्यार्थी है। नर्व है अगला, तो नर्व यानी जोश भी होता है, जोश, उत्साह, और नर्वस बेचैनी हो जाती है। ओमेन, ओमेन जब शगुन हो जाता है, कोई काम को करने से पहले शगुन अपशगुन जिसे कहते हैं, तो ओमेन होता है वो, और ओमिनस इसका एडजेक्टिव होता है। पॉपुलेशन का पॉपुलस जनसंख्या आप जानते हैं। और इसके बाद प्रोडिजी, प्रोडिजी यानी होता है अद्भुत, तो इसका हो जाएगा प्रोडिजस यानी विलक्षण, प्रोडिजी और प्रोडिजस विलक्षण अद्भुत। र्यून का र्यूनस हो जाएगा, जिसका पतन हो जाए वो र्यून, र्यून होता है, पतन, नाश हो जाना, नष्ट हो जाना। सैडिसन यानी विद्रोह, तो इसका सैडिसस उपद्रवी होता है, जो विद्रोह करता है तो सैडिसस हो जाता है, नाउन से एडजेक्टिव। स्टडी, स्टडियस, स्पेस यानी होती है जगह, और स्पेसस कोई जगह वाली जगह, काफ़ी स्पेस होता है, रूम होता है, बड़ा रूम होता है, तो हम कहते हैं इस रूम में काफ़ी स्पेस है। सेंटेंस और सेंटेंसेस, और इसके बाद इसमें वेन आता है, वेनस यानी जो अपनी शिराएं होती हैं, नस नसें होती हैं, उसके लिए होता है ये वेन। और इसके बाद वाइस है और विशिसस इसका होता है यानी दोष होना, बुराई होना, वाइस विशेष यानी दोषी होना। तो ये आपने देखा कि किस प्रकार से ओ यू एस लगा करके नाउन से एडजेक्टिव बनाए गए। अब रूल टू में देखें ए एल लगा करके, A L is added to some nouns to form adjective. A L लगा करके किस प्रकार से हम एडजेक्टिव बनाते हैं नाउन से, देखें आप। एंसेस्टर यानी पूर्वज होता है, एंसेस्ट्रल। एक्सीडेंट का एक्सीडेंटल, एयर यानी हवा, तो एरियल यानी हवाई, हवाईदार कोई चीज़ होती है, हवादार, एरियल हो जाता है। ब्रदर भाई, तो फ्रेटर्नल या ब्रदरली, इसके दो होते हैं एडजेक्टिव, भाईचारा जिसको बोलेंगे फ्रेटर्नल ब्रदरली। बीस्ट यानी जानवर होता है तो बेस्टियल। ब्रूट यानी निर्दयी होता है, कठोर, निर्दयी, ब्रूट, ब्रूटल, ठीक है ना। तो इस प्रकार से नाउन से एडजेक्टिव। कॉलोनी जो अंग्रेजों के ज़माने में शासन में इस्तेमाल होता था ये शब्द कॉलोनी, जिसको उपनिवेश कहते थे, तो उसका हो जाता है कॉलोनियल, उपनिवेश संबंधी कोई बात होती है।
उसके बाद देखें इसेंस, इसेंस मान होता है सार, निष्कर्ष, सारांश, इसेंशियल। हार्ट का कार्डियल या कोरोनरी एडजेक्टिव होता है। हिपोक्रिट यानी पाखंडी, तो हिपोक्रिटिकल, ठीक है। आयरनी यानी व्यंग करना, ताना करना, तो आयरनिकल हो जाता है इसका एडजेक्टिव। जज का जुडिशियल। लाइन यानी पंक्ति, लाइन होना, तो लिनियल, पंक्ति संबंधी बातें हो जाती हैं। लाइफ का ध्यान रखें, लाइफ का वाइटल यानी जीवनप्रद होता है। सोसाइटी का सोशल, और एनिमी का जो नाउन है एडजेक्टिव एनिमिकल यानी विरोध संबंधी इसका एडजेक्टिव हो जाता है। इसके बाद देखें एम्परर, एम्परर माने राजा, और इंपीरियल इसका हो जाता है शाही, कोई शाही बातें होना। एग यानी अंडा होता है और कोई चीज अंडाकार हो जाती है एडजेक्टिव हो जाता है। ओवल जिसको बोलते हैं, तो ओवल एग का एडजेक्टिव हो जाता है। आई ऑप्टिकल दृष्टि संबंधी आंखें। जर्म का जर्मिनल, जीवाणु संबंधी बातें होती हैं उसको बोलते हैं। हैबिट का हैबिचुअल। ऑरेटर यानी वक्ता, कोई भाषण देने वाला, अच्छी बातें करने वाला ऑरेटर होता है, तो ऑरेटोरियल वाकपटुता इसको बोलते हैं एडजेक्टिव। ऑर्नामेंट आभूषण होते हैं, ऑर्नामेंटल। पैलेस महल होता है, तो पैलेशियल यानी आलीशान कोई जगह को बोलते हैं पैलेशियल, इसका एडजेक्टिव हो जाएगा। प्रेजुडिस यानी पक्षपात करना, तो प्रेजुडिशियल इसका हो जाएगा एडजेक्टिव। और देखें पर्सन, पर्सन का पर्सनल। पनिशमेंट, पनिशमेंट का पीनल, पीनल आपने देखा हो कोर्ट की भाषा में पीनल कोड इस तरह का शब्द आता है, तो पीनल यानी दंडात्मक कार्रवाई के लिए पनिशमेंट का एडजेक्टिव होता है पीनल। प्लेस का लोकल। पैराडाइज यानी स्वर्ग, पैराडाइजर, पैराडाइसल इसका ये हो जाए पैराडाइजल यानी प्रतिमान, स्वर्ग जैसा कुछ पैराडाइसल। और मेडिसिन दवाइयाँ, मेडिसिनल। मिनिस्टर मंत्री है तो मिनिस्ट्रियल। माइथ पौराणिक, माइथिकल। नेवी यानी नौसेना जिसको बोलते हैं, समुद्र संबंधी, तो नेवल इसका हो जाएगा समुद्री या जहाजी या नौसेना संबंधी रिलेटेड बातें। ऑफिस का ऑफिशियल एडजेक्टिव। ओरिजिन का ओरिजिनल। सेक्रेटरी का सेक्रेटरियल। टूथ का डेंटल, ठीक है ना, आपने देखा होगा डेंटल क्लिनिक यानी दांतों का अस्पताल, तो टीथ, टूथ जो होते हैं दांत, दांत उसके लिए एडजेक्टिव डेंटल होता है। ट्राइब, ट्राइबल और वॉइस का वोकल, ट्यूटर का ट्यूटोरियल। इस प्रकार से ये आपने एडजेक्टिव देखे। तीसरा रूल हम देखते हैं क्या सफिक्स है, वाई या I E, I S H, full, F L full या able are added to some nouns to form adjective. ये कुछ सफिक्स हम लगा देते हैं तो हमको एडजेक्टिव बन जाते हैं। जैसे अब देखें ब्लड, तो ब्लड यानी खून होता है रक्त, तो ब्लडी।
फेदर, फैदरी, फेदर यानी होता है पंख जैसा फेदर जो होते हैं। फायर, फियरी यानी उग्र, तेजस्वी होना। गाउट ये एक बीमारी होती है गठिया की, गाउटी गठिया संबंधी बातें होती हैं। ग्रास का ग्रासी, घास जिसको बोलते हैं, घास जैसा। सॉलिट्यूड, सॉलिटरी, एकांत। स्टार, तारे से तारे तो स्टैरी। इस प्रकार से ये हुआ। फिर देखें आप वर्थ का वर्दी, एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेरिक, एंजल यानी फरिश्ता होता है तो एंजेलिक, डायनेस्टी यानी वंश, वंश जिसको बोलते हैं डायनेस्टिक, हीरो का हीरोइक, वीरता बहादुरी, हिस्टीरिया यानी मिर्गी का रोग होता है तो हिस्टीरिया का हिस्टेरिक, प्रोज गद्य को बोलते हैं तो प्रोजाइक ये इसका एडजेक्टिव हो जाएगा। पैथोस यानी करुणा अपने अंदर होती है भावना, पैथोस की करुणा की भावना, पैथेटिक, और प्रॉब्लम का प्रॉब्लमेटिक। इसके बाद सिस्टम, सिस्टमेटिक, सिस्टम यानी तंत्र होता है, सिस्टमेटिक उसका। सिंपैथी का एडजेक्टिव सिंपैथेटिक, मेटल का मेटेलिक, ओसिन का ओसेनिक, सरकाज्म यानी ताना देना, व्यंग करना तो सरकास्टिक इसका एडजेक्टिव हो जाता है। फीवर यानी बुखार, फीवरिश बुखार जैसा, बुखार वाला। स्लेव गुलाम होता है, स्लेविश। फेट का फेटफुल, फेट माने भाग्य। फैंसी यानी कल्पना करना, फैंसीफुल। प्ले, प्ले का प्लेफुल। शेम यानी शर्म होना, शेमफुल शर्मनाक। Youth, youthful. Advice, advisable. Service, serviceable. Season यानी मौसम, सीजनेबल, सीजनेबल फ्रूट आते हैं, हम कहते हैं मौसम संबंधी फल, सीजनेबल। प्रॉफिट का प्रॉफिटेबल, ये बी एल ई लगा करके बनाए गए हैं। क्वेश्चन का क्वेश्चनेबल, नीडी का नीडी भी होता है और नीडफुल, नीड यहाँ पर ये गलत लिख गया है, आप इसको सुधार लें, यहाँ पर ये वाई नहीं है, नीड इसमें यहाँ नाउन रहता है तो नीड का नीडी और नीडफुल। नंबर का न्यूमरल भी होता है, न्यूमरस भी होता है और न्यूमेरिकल भी होता है, यानी अंक संबंधी ये बातें होती हैं। इसके बाद चौथा रूल देखें तो इनमें कोई नियम नहीं होता है। A number of nouns have different ways, कई ऐसे नाउन हैं जिनके अलग-अलग तरीके से वो एडजेक्टिव बनते हैं, तो वो भी आप देख लें। अथॉरिटी यानी अधिकार किसी चीज़ का, अथॉरिटेटिव इसका एडजेक्टिव होता है। एंगल यानी कोण, जब आप गणित पढ़ते हैं मैथमेटिक्स तो उसमें एंगल आता है, तो कोण और एंगुलर यानी कोणीय। एज यानी बुढ़ापा होता है तो सिनाइल, बुढ़ापे संबंधी बातों को एज का सिनाइल हो जाएगा एडजेक्टिव। ब्लड का सैंग्यूनरी या ब्लडी, दोनों एडजेक्टिव इसके होते हैं।
ब्रास यानी पीतल होता है, तो ब्रेजिन यानी पीतल का इसका एडजेक्टिव होता है। कैट बिल्ली, तो कैट का आप याद रखें एडजेक्टिव। फिलाइन, फिलाइन इसका यानी बिल्ली जैसा एडजेक्टिव होता है। सिटी या टाउन का अर्बन होता है एडजेक्टिव। कॉलेज, कॉलेज का कॉलेजिएट इसका एडजेक्टिव हो जाता है। एज, यहाँ एज का सिनाइल, बुढ़ापा जो है अभी बताया था आपको, बुढ़ापा संबंधी। एग्जाम्पल उदाहरण, तो एग्जाम्पल का एग्जाम्पलरी यानी उदाहरणात्मक कोई चीज होती है। हेयर यानी बाल, तो हेयर का कैपिलरी यानी केशिका इसको बोलेंगे। आइसलैंड का इंसुलर, जल संबंधी, आइसलैंड माने द्वीप होता है। जोक का जोकुलर यानी मजाक, नाट चुटकुला इसको बोलते हैं, हास्य कर, हास्य की बातें जोक करना। लेडी का लेडी लाइक, मर्चेंट मर्सेंटाइल, व्यापारिक व्यापार संबंधी बातें। एक्सपेक्टेशन यानी अपेक्षा, तो एक्सपेक्टेंट। एलिफेंट का एलिफेंटीन, हाथी का, तो इसका एडजेक्टिव ही हो जाएगा। यहाँ देखें एक्सप्लेनेशन यानी व्याख्या किसी काम की, तो एक्सप्लेनेटरी इसका एडजेक्टिव हो जाएगा। एक्सपेंस का एक्सपेंसिव, फिगर यानी आंकड़े संबंधी, तो फिगरेटिव। फ्रॉड यानी धोखाधड़ी, तो फ्रॉजी फ्रॉडुलेंट धोखाधड़ी करना इसका एडजेक्टिव हो जाएगा। इसके बाद पीपल का पॉपुलर, पिक्चर पिक्चरेस्क यानी प्रकृति मनोहर तस्वीर संबंधी बातें। मस्कल मस्कुलर मांसपेशी संबंधी। मनी का मॉनेटरी पैसे संबंधी नाउन एडजेक्टिव। मूवमेंट का देखें मोमेंटरी। नेबर का नेबरली। विलेज का रूरल होता है, जैसे कि सिटी और टाउन का अर्बन होता है, ऐसे विलेज का रूरल होता है एडजेक्टिव याद रखें। टेबल का टेबुलर। टाइटल यानी शीर्षक होता है तो टाइटुलर शीर्षक इसका हो जाएगा। ट्रिफल यानी तुच्छ, छोटी सी बात को तो ट्रिफलिंग। वेलर दिलेरी बहादुरी, वेलिएंट बहादुर इसका एडजेक्टिव है। सरपेंट यानी सांप, सरपेंटाइन सांप जैसा इसका एडजेक्टिव हो जाएगा। सन यानी सूरज, सोलर इसका एडजेक्टिव हो जाएगा। वुड यानी जंग, जो वन होता है वन को बोलते हैं वुड। और सिल्वन यानी वनीय, वन वनवासी या वन जैसा सिल्वन इसका एडजेक्टिव होता है। वार यानी युद्ध, वार लाइक एडजेक्टिव हो जाएगा। रैच यानी नीच, अभागा, रैच्ड इसका एडजेक्टिव है। वॉच निगरानी करना, विजिलेंट इसका एडजेक्टिव है। वुमेन औरत, तो वुमेन का एफिमिनेट, एफिमिनेट इसका स्त्री, स्त्रीयत्व, स्त्री वाली बातें, तो इसका एडजेक्टिव हो जाएगा एफिमिनेट, याद रखें। ईयर का ईयरली, एनुअल दोनों हो सकते हैं। क्वारल, क्वारलसम एडजेक्टिव। ट्रबल का ट्रबलसम। पैशन यानी जोश, जुनून, तो इसका पैशनेट होना, तीव्र होना या कामुक होना जिसको एरोटिक बोलते हैं वो भी है।
आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगले वीडियो का इंतजार कीजिए, Formation of words का Part-3 वीडियो हम लाने वाले हैं, इसमें और तरीके के कन्वर्जन हम सीखेंगे। Thank you. M.P.english classes को आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe जरूर करें। आपके मोबाइल में लाल कलर से Subscribe लिखा हुआ होगा, उसको आप touch करेंगे तो वाइट कलर में बदल जाएगा। बेल आइकॉन है, उसको जरूर touch करें। इसमें तीन ऑप्शन आएंगे, सबसे ऊपर का ऑप्शन ऑल आएगा, ऑल को आप touch करेंगे तो मैं जो भी वीडियो बनाऊंगा वो सारे वीडियो आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन के रूप में <coughs> तुरंत पहुंच जाएंगे। और इस तरह की वीडियो आपको देखना है तो M.P.english classes ने अपने You Tube channel पर प्लेलिस्ट बना रखी है। आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो grammar related, text related, writing related सारे वीडियो की लिंक आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें, चैनल को Subscribe करें। कोई प्रॉब्लम हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.